सभी को नमस्कार। आज का हमारा पाठ है मीराबाई। इसमें काव्य काव्य भाग जो है उसमें हम पाठ का सारांश कर रहे हैं। इसमें पहले पद में मीरा ने कृष्ण के प्रति अपनी अनन्यता व्यक्त की है, यानी कि वो कृष्ण को अपना सब कुछ मानते थे तथा व्यर्थ के कार्यों में व्यस्त लोगों के प्रति उन्होंने दुख प्रकट किया है। जो लोग व्यर्थ के कार्यों में लगे रहते हैं उनके प्रति मीरा जी ने अपना अफसोस व्यक्त किया है। इस पाठ में वे कहते हैं कि मोर मुकुटधारी Girdhar कृष्ण ही उनके स्वामी हैं, जिन्होंने अपने मुकुट में मोर पंख धारण कर रखा है वही कृष्ण भगवान उनके स्वामी हैं, उनके मालिक हैं। कृष्ण भक्ति में उन्होंने अपने कुल की मर्यादा को भी भुला दिया है। संतों के पास बैठकर उन्होंने लोक लाज खो दी है, लोगों की शर्म जो है वह खो दी है, लाज खो दी है। आंसुओं से सींचकर उसने कृष्ण प्रेम रूपी बेल बोई है। जो कृष्ण को वह प्रेम करती थी उसे उस प्रेम को बेल का रूप बताया है। अब इसमें आनंद के फल लगने लगे हैं, यानी कि अब उन्हें कृष्ण की भक्ति में ही आनंद आने लगा है। उसने दही में से घी निकालकर छाछ छोड़ दिया। संसार की लोलुपता देखकर मीरा रो पड़ती है। लोलुपता यानी संसारिक वस्तुओं के प्रति मोह जो है व्यक्तियों का, जब मीराबाई उसे देखती हैं तो उन्हें रोना आ जाता है और कृष्ण से अपने उद्धार के लिए वह प्रार्थना करती है। कृष्ण को बार बार वह यह प्रार्थना करती है कि संसार की लोलुपता से उसे मुक्त रखे, उसका उद्धार करे। सेकंड जो स्टेंजा है उसमें प्रेम रस में डूबी हुई मीरा सभी रीति रिवाजों और बंधनों से मुक्त होने और गिरिधर के स्नेह के कारण अमर होने की बात कर रही हैं। मीरा पैरों में घुंघरू बांध करके कृष्ण के सामने नाचती हैं। लोग ऐसी जो उनकी हरकत है नृत्य करने की कृष्ण के सामने, उसे पागलपन कहते हैं और उन्हें बावली कहते हैं तथा कुल के जो लोग हैं उसे कुल नाशिनी कहते हैं। यानी उनके परिवार के जो लोग थे, ससुराल में जब वो गई थी तो वहाँ पर कृष्ण भक्ति के कारण उन्हें कुल नाशिनी यानी कुल का नाश करने वाली कहा जाता था। राणा ने उन्हें मारने के लिए विष का प्याला भी भेजा था, जिसे उन्होंने हंसते हंसते पी लिया था। मीराबाई कहती हैं कि उसके प्रभु कृष्ण हैं।
और उनकी जो भक्ति है, सहज भक्ति से ही भक्तों को मिल जाती है। सहज भाव से हम जब कृष्ण का नाम लेते हैं, कृष्ण की पूजा पाठ करते हैं, तो वह हमें मिल जाती है, भक्तों को मिल जाती है। यह मीराबाई कह रही हैं और वह कृष्ण भगवान को ही अपना सर्वस्व मानती थी, अपना स्वामी मानती थी और इसी तात्पर्य से उन्होंने अपने कुल की मर्यादा का भी ध्यान नहीं रखा था, क्योंकि वह राजघराने से थी और संतों के साथ बैठती थी, नाचती गाती थी, तो लोग उन्हें कुलनाशिनी कहा करते थे, उनके परिवार के लोग उन्हें कुलनाशिनी कहा करते थे। यही इन दोनों स्टेंजा का सारांश है। Thank you for watching.